नौर्थ कोरिया से बचने के लिए लोग खरीद रहे हैं आलिशान शेल्टर्स अंदर है बैड्स टॉयल्ट जैसी सुविधाएं अमेरिका और नौर्थ कोरिया के बीच पिछले काफी समय से जंग के हालात हैं नौर्थ कोरिया लगातार मिसल और नौकलिय टेस्ट कर रहा है जिससे दोनों देशों के बीच नौकलिय वाउ की आशंका बढ़ती जा रही है हालत ऐसे बन गए है कि इसका सीधा असर अमेरिकांस पर साफ देखने को मिल रहा है अमीर लोग खुद को सुरक्षित रखने के लिए बम शेल्टर खरीदने में जुद गए है पिछले कुछ हफ्तों में नौर्थ कोरिया की ओर से दी गई धमकियों के बाद इन बम शेल्टर्स की सेल में 200 फीस अदी का उच्छाल आया है हाइटेक फैसलरी से लेसे इशेल्टर जेक लाक पाउंड से लेकर कई मिलियन पाउंड तक में बिग रहे हैं एक लाक पाउंड की कीमत वाले इशेल्टर की डिमांड सबसे ज्यादा है इन शेल्टर्स में bunk beds, toilet, shower, water heater और air filtration system जैसी तमाम सुविधाई मौजूद है इन बंकर्स में electricity के लिए solar panels लगाए गए हैं वाब में सब कुछ खत्म हो जाने की स्थिती में solar panels power generation के काम आएंगे लगजरी शेल्टर्स में space ज्यादा सुविधाई और security रखी गई है ज्यादा space के चलते मालिये इसे अपने अनुसार modify भी करवा सकते हैं शेल्टर्स को बनाने वाली company rising shelters के मालिक प्लाइडस स्कॉट के मुताबिक पिछले दो हफ्तों से दोनों देशों के बीच पड़े हुए तनाव से इन बंकरों की सेल में 200 फीस अधी का इजाफा हुआ है स्कॉट ने बताया कि इसी हफ्ते उन्होंने करीब 8 बंकर बेचे जबकि इस से पहले पूरे हफ्ते में सिर्फ 2 बंकर ही बिक्ते थे